है नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Dream Guruji 2.0 पर। और इस वीडियो में हम कवर करेंगे india a vs uae की टीमों के बीच जो Asia men's T20 emerging cup का एट्थ नंबर मैच खेला जाएगा उसके बारे में। ये वाला मैच है दोस्तों एट्थ सॉरी इक्कीस अक्टूबर का सेकंड नंबर मैच रहेगा, जो कि शाम के सात बजे मैच स्टार्ट होगा। और एल एमिरेट्स सेम ग्राउंड पे जहां पे मैच खेला जाएगा, जहां पे ऑलरेडी सात मैच खेले जा चुके होंगे। पूरा डाटा एनालिसिस इस वीडियो में मिलेगा दोस्तों। देखिए स्ट्रॉन्ग टीम इंडिया ही रहेगा, इसी टीम को फेवर करके हमको अपना टीम बनाना है। लेकिन दोस्तों कुछ एक प्लेयर्स हैं यूएई टीम में भी जिनको आपको अपने टीम में रख के चलना पड़ेगा, उसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। और कुछ एक ट्रम्प कार्ड पिक भी इस वाले टीम से बन सकती है, वो आपके लिए जीएल में अच्छी पिक बनेगी। और फर्स्ट इंडिया बैटिंग करता है, फर्स्ट इंडिया बॉलिंग करता है, उस सिचुएशन में कॉम्बिनेशन है वो चेंज होंगे और कैप्टन वीसी की चॉइसेस भी चेंज होंगी। तो सारा कुछ इस वीडियो में आपको मिलने वाला है, तो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगा भैया, पूरा देख लेना। और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। और फाइनल टीम के लिए आप हमारे साथ यहाँ पर ज्वाइन हो सकते हो। ये अपना टेलीग्राम है भी, ज्वाइन करने के लिए नीचे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में पहले पिन कमेंट में लिंक मिलेगा, वहां से जाके बिल्कुल फ्री में आप ज्वाइन कर सकते हो। सारा कुछ फाइनल अपडेट आपको यहाँ पे मिल जाएगा, तो ये इंपॉर्टेंट है, ये ज्वाइन कर लेना भाई। नेक्स्ट यहाँ पे एल एमिरेट्स का पिच रिपोर्ट देख लेते हैं। तो 104 मैचेस टोटल हुए हैं, ये जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ, इसके बाद इसके बाद दो मैचेस और हो जाएंगे, ठीक है। बासठ मैच सेकंड बैटिंग ने, इकतालीस मैच फर्स्ट बैटिंग ने विन किया है। और सेकंड बैटिंग को थोड़ा बहुत एडवांटेज रहता है, खास करके सेकंड जो शाम के समय वाला मैच रहेगा उसमें। हालांकि यहाँ पर तो स्ट्रॉन्ग और वीक टीम है तो ज्यादा मायने नहीं रखता है। एवरेज स्कोर सॉरी स्कोरिंग पैटर्न पचास बार ऐसा हुआ है कि डेढ़ सौ उससे नीचे रन बने हो, तो मतलब उतने ज्यादा रन यहाँ पे बनते नहीं। लेकिन इंडिया फर्स्ट बैट करेगा तो दो सौ रन बोर्ड पे लगा सकता है और यूएई फर्स्ट बैटिंग करेगा तो एक सौ बीस में सलट जाएगा, ठीक है। इस तरह से रहने वाला है। बाकी पिच रिपोर्ट ये है। और यहाँ पे ऐसा देख सकते हो कि स्पिनर्स और पेसर दोनों को इक्वल एडवांटेज है, दोनों तरह के बॉलर्स आपको विकेट निकालते हुए दिखेंगे। यूएई टीम के ऑल आउट होने के पूरे चांसेस हैं, तो इंडिया के सारे बॉलर्स रखने पड़ेंगे। और चेज कर रहा है इंडिया तो तीन जो टॉप ऑर्डर के बैट्समैन है वो इनफ रहेंगे। तो पांच बॉलर प्लस तीन बैट्समैन, आठ तीन का कॉम्बिनेशन बना के चलो। और फर्स्ट अगर इंडिया बैटिंग करता है तो आपको कम से कम दस प्लेयर इंडिया के रखने पड़ेंगे। टॉप के पांच बल्लेबाज, पांच बॉलर्स, बाकी एक प्लेयर बचता है तो वो सामने वाली टीम का रखना पड़ेगा और वो कौन सा रख सकते हैं वो आगे चल के देख लेंगे, ठीक है। यूनाइटेड अरब अमीरात प्लेइंग इलेवन यानी यूएई प्लेइंग इलेवन में देखिए मयंक राजेश ओपन कर रहे हैं अभी तानिश सूरी। तानिश सूरी ने पिछले वाले मैच में अच्छा इनिंग खेला था भाई। सुकुमारन आएंगे, राहुल चोपड़ा आएंगे, मोहम्मद हैदर हैं, बासिल हमीद हैं, नीलेश केसवानी, संचित शर्मा, मोहम्मद फारूक और इसके अलावा जवादुल्ला और उमीद रहमान। ये बैटिंग बॉलिंग स्टाइल है। ओवर्स की बात करते हैं, ये बॉलर है इनके पास, ठीक है। इन छह बॉलर्स के बीच में ओवर्स का डिवाइडेशन रहेगा भाई। उमीद रहमान के ओवर कम हो सकते हैं, संचित शर्मा ने पिछले मैच में मात्र एक ही ओवर डाला था, लेकिन इन दोनों के बीच ओवर्स का डिवाइडेशन रहेगा, ये अपने पूरे डालेंगे लगभग, ठीक।
प्लेयर वाइज एनालिसिस में मयंक राजेश को ज्यादा खास पिक है, रिसेंट फॉर्म वही 20-25 करते करते अपना विकेट फेंक देते हैं। इंडिया क्वालिटी पेस और स्पिन अटैक के साथ है तो रन करने के चांसेस कम ही रहेंगे। नेक्स्ट है तनिष सूरी, सात मैचेस में सत्तर रन तेरह का एवरेज है, भले ही पिछले मैच में रन बनाए हो लेकिन कोई ज्यादा खास पिक नहीं रहेगी। सुकुमारन छोड़ दीजिएगा आराम से, मात्र इनका उन्नीस का एवरेज है। और राहुल चोपड़ा भी कोई ज्यादा खास पिक नहीं रहेगी, पैंतीस का एवरेज लेके बैठा है लेकिन छह मैच में मात्र इकहत्तर रन। एवरेज ही इसीलिए ज्यादा है क्योंकि पहले नीचे बैटिंग करते थे, नोट आउट जाते थे। इसके बाद मोहम्मद हरीश साय चौवालीस नोट आउट बना था, ये इनका रिसेंट फॉर्म है और नौ मैच में मात्र अड़तीस रन है इससे पहले, आराम से छोड़ दीजिए। अब आते हैं बासिल हमीद, ये इनके टीम के कैप्टन है और यहाँ पर अच्छी पिक रहेगी, बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देने के चांसेस हैं। पिछले वाले मैच में बॉलिंग नहीं किया था लेकिन बॉलिंग करवा के देंगे कुछ ना कुछ ओवर जरूर। बैटिंग में देखिए रिसेंट फॉर्म अच्छा है इनका, साथ में जब भी बॉलिंग डाला है विकेट निकाल के दिया है। इकसठ मैच में अड़तीस विकेट, बॉलिंग पूरा नहीं डालते हैं, यही इनका रीजन है, और बाईस के एवरेज से रन भी। तो मात्र ये एक ऐसा प्लेयर रहेगा जिनको अपनी टीम में आपको रख के चलना पड़ेगा अगर इंडिया फर्स्ट बैटिंग करता है। दस प्लेयर फिर इंडिया के रखने। नीलेश केसवानी बैटिंग और बॉलिंग दोनों से पॉइंट देगा, इनको आप ट्राई कर सकते हो। रिसेंट फॉर्म ये है इनका, नौ मैच में नौ विकेट है और इक्यावन का एवरेज, मतलब एक भी मैच में आउट हुए नहीं है। इनके पास अपॉर्चुनिटी थी, अगर ये इनको और ज्यादा मौका मिलता तो और रन बनाते, क्योंकि एक भी इनिंग में आउट हुए नहीं है भाई अभी तक। संचित शर्मा एक ही ओवर डाला था, ये इनका रिसेंट फॉर्म है, चार मैच में एक विकेट है, आराम से छोड़ सकते हो, लेकिन ग्रैंड लीग में ट्राई कर लीजिएगा। कभी कभार ये बंडल से विकेट निकालते हैं जब चार ओवर डालते हैं उस कंडीशन, लेकिन इंडिया के सामने बंडल से विकेट निकालना थोड़ा सा मुश्किल है। मोहम्मद फारूक ने तीन विकेट निकाले, ठीक ठाक गेंदबाज है, ये इनका रिसेंट फॉर्म, आठ मैच में नौ विकेट है, फर्स्ट बॉलिंग के करता है अगर यूएई तो आप सोच सकते हो अपनी टीम में रखने का। जो विकेट टेकर है ये इनका रिसेंट फॉर्म देखिए, हर मैच में बंडल से विकेट, यहां पर भी तीन विकेट निकाले, उन्नीस मैच में तीस विकेट है भाई साहब। इस प्लेयर पे थोड़ा सा फोकस करके रखना, फर्स्ट बॉलिंग में तो इंपॉर्टेंट हो जाएगा जरूर से। नेक्स्ट है उम्मीद रहमान ने चार ओवर डाले, एक विकेट निकाला था, चार मैच में पांच विकेट है इनका टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में, और वैसे भी कोई ज्यादा खास पिक नहीं, आराम से छोड़ सकते हो। तो मोहम्मद फारूक और जवादुल्ला में से जवादुल्ला एक इंपॉर्टेंट पिक है भैया, नीलेश केसवानी इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे बासिल हमीद इंपॉर्टेंट है। बाकी तो इस टीम में कोई ज्यादा दमखम नहीं दिखाई दे रहा। इन तीन प्लेयर्स पे आप फोकस कर सकते हो अगर चेज करता है इंडिया उस कंडीशन में तो आठ प्लेयर इंडिया के हो जाएंगे, तीन टॉप ऑर्डर के बैट्समैन, पांच बॉलर्स, तीन प्लेयर जो बचते हैं जो मैंने बताए हैं वो, ठीक। इस तरह से अपना कॉम्बिनेशन बनाना भाई। बाकी अब बात कर लेते हैं, ये इनके बेंचेस के प्लेयर्स हैं भाई। Player wise analysis, sorry India playing eleven देख लेते हैं। प्रभसिमरन सिंह ओपन कर रहे हैं विद अभिषेक शर्मा, फिर आएंगे तिलक वर्मा, ये यहां तक इनफ रहेगा चेज करते टाइम। फर्स्ट बैटिंग में नहाल वधेरा को अभी अपनी टीम में आप ऐड कर लीजिएगा, चाहो तो Ayush Badoni as a trump pick use कर सकते हो। रमनदीप सिंह, निशांत संधू, ये नीचे वाले बॉलर्स हो जाएंगे और सेकंड इनिंग में बैटिंग करता है इंडिया, इन तीनों को छोड़ दीजिएगा। निहाल वधेरा, आयुष बदोनी, रमनदीप सिंह। फर्स्ट बैटिंग करता है तो आयुष बदोनी तक ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज चार नंबर तक तो आपको ट्राई करना ही करना है। बाकी रमनदीप सिंह फिर थोड़ा सा रिस्की पिक है क्योंकि छह नंबर पर बैटिंग कर रहे हैं।
ये पांच, ये बॉलर्स अपने पूरे ओवर डालते हुए दिखेंगे, इसमें से एक दो बॉलर्स के ओवर कम हो सकते हैं। पिछले मैच में राहुल चार के ओवर कम हुए थे, यहाँ पे हो सकता है रासिक सलाम, वैभव अरोड़ा, कंबोज, इनमें निशांत संधू इनका एक एक ओवर कम हो और वो ओवर्स हैं वो अभिषेक शर्मा डालते हुए दिखेंगे। Player wise analysis Prabhsimran Singh must pick रहेगी विकेट कीपिंग के बैकअप के साथ। Tilak Varma must pick, sorry Abhishek Sharma captain बना सकते हो सीधा सीधा। नेक्स्ट यहाँ पे तिलक वर्मा, इन्होंने भी तीन ओवर का बॉलिंग किया था, ठीक है, पिछले मैच में, और इस वाले मैच में भी एक दो ओवर्स कर सकते हैं वैसे। तो तिलक वर्मा सीवीसी की अच्छी चॉइस है, ठीक है। ये तीन प्लेयर्स इनफ है। निहाल वधेरा फर्स्ट बैटिंग में ट्राई करना है, आयुष बदोनी को एज ट्रम्प पिक यूज कर सकते हो। रमनदीप सिंह का बैटिंग नीचे हो जाता है, टॉप ऑर्डर इतना अच्छा है वीक टीम के अगेंस्ट में, तो इनको फर्स्ट बैटिंग में भी शायद बैटिंग का मौका ना मिले भाई। निशांत संधू दो ओवर डाले लेकिन विकेट दो निकाल के दिए थे, एक आधा विकेट तो मिल ही जाएगा, सामने वीक टीम है। अंशुल कंबोज तीन विकेट निकाले। रसिक सलाम का मैंने वीडियो जाके देख सकते हो, मैंने बताया था सीवीसी बना सकते हो इस प्लेयर को, दो विकेट निकाली, पूरे चार ओवर डेथ में बॉलिंग रहेगा। वैभव अरोड़ा तीन ओवर डाले, विकेट नहीं मिला, लेकिन इस वाले मैच में पूरे चांसेस हैं विकेट निकाल के दी। ग्रैंड लीग में कैप्टन बनाओ वैभव अरोड़ा को आप। नेक्स्ट है राहुल चाहर ने भले ही एक ओवर डाला हो, लेकिन हम अपनी टीम में इनको रख के चलेंगे। बाकी ये बेंचेस के प्लेयर्स हैं जिसमें आर साई किशोर, ऋतिक शौकीन, ये रिंकू सिंह नहीं है भैया, ठीक है, आयुब खान, ये प्लेयर्स हैं, इनमें से कोई भी खेलेगा तो उसको भी अपनी टीम में रखना पड़ेगा, क्योंकि आक्यूब खान को भी विकेट मिल सकते हैं, वीक टीम है सामने। आर साई किशोर तो हैं ही विकेट टेकर, इनको तो फिर वीसी बनाना पड़ेगा, इनको समझना मुश्किल रहेगा सामने वाले टीम के लिए। और ऋतिक शौकीन भी राइट आर्म ऑफ ब्रेक गेंदबाज, अच्छे गेंदबाज, विकेट टेकिंग गेंदबाज, तो ये भी अपनी टीम में रहेगा और ये आईपीएल खेल चुके हैं भाई, ठीक है। तो अब दोस्तों हमने जो भी एनालिसिस किया उसी के बेस पे देख लेते हैं अपना स्मॉल लीग का टीम भाई। तो सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए तनिष सूरी और प्रभसिमरन सिंह और नीचे हैदर, ये तीन प्लेयर्स खेले थे। हैदर कोई ज्यादा खास पिक नहीं रहेगी, पिछले वाले मैच में अच्छा नोक खेल के गए थे भाई, लेकिन यहाँ पे इंडिया है, क्वालिटी रहेगा सामने बॉलिंग में, तो मेरे को नहीं लगता है ज्यादा रन कर पाएंगे। एक आधे जेल के रोटेशन में ट्राई कर लीजिएगा, जब कोई प्लेयर्स रिदम पकड़ता है तो उस सीरीज में रन्स बनाते जाता है, ऐसा हुआ तो रन्स बना सकते हैं, तो जीएल के लिए ज्यादा अच्छी पिक रहेगी। स्मॉल लीग में आप आराम से छोड़ सकते हो। तनिष सूरी ने भी अच्छा किया था वैसे, तैंतीस रन बनाए थे, लेकिन यहाँ पे मेरे को नहीं लगता इतना अच्छा कर पाएंगे, तो मैं रिस्क लेके इन दोनों प्लेयर्स को ड्रॉप कर रहा हूँ, केवल और केवल प्रभसिमरन सिंह को ट्राई कर रहा हूँ। और प्रभसिमरन सिंह विकेट कीपिंग का बैकअप देंगे, ओपन करवा के देंगे, तो आपके लिए ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों में कैप्टन वीसी की एक अच्छी अपॉर्चुनिटी वाला प्लेयर्स रहेगा। तो प्रभसिमरन सिंह को मैं अपनी टीम में डेफिनेटली कवर करने वाला हूँ। बैटिंग में चलते हैं तो तिलक वर्मा को मैंने रखा हुआ है और नीचे चल के निहाल वधेरा। निहाल वधेरा में इंडिया फर्स्ट बैट करेगा ना तभी अपनी टीम में ट्राई करने वाला हूं। चार नंबर पे आपको बैटिंग करते हुए दिखेंगे। अगर सेकंड बैटिंग किया इंडिया ने तो मैं निहाल वधेरा को ड्रॉप कर दूंगा, ठीक है। इस प्लेयर की जगह पे मैं ओपोनेंट का कोई अदर प्लेयर ट्राई करने वाला हूं, ठीक है। बाकी यहां पे देखिए राहुल चोपड़ा को ज्यादा खास है नहीं, रमनदीप सिंह का बैटिंग ऑर्डर छठवें नंबर पे रहेगा, तो फर्स्ट बैटिंग हो सेकंड बैटिंग हो, बैटिंग आने के चांसेस कम ही है क्योंकि टॉप ऑर्डर इतना अच्छा और सामने टीम जो है वो वीक टीम है।
नीचे राजेश है, ओपन किया था पिछले वाले मैच में, स्टार्ट अच्छा लिया था लेकिन बड़ी इनिंग में करना नहीं कर पाए थे, तो स्मॉल ये कोई ज्यादा अच्छी पिक नहीं रहेगी। निहाल बदेरा का मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, फर्स्ट बैटिंग में ट्राई करूंगा, सेकंड इनिंग में चेज करता है इंडिया तो मैं छोड़ दूंगा सीधा सीधा। वी शिवकुमारन कोई इतना ज्यादा इंपैक्ट वाला प्लेयर है नहीं। ऑलराउंड सेक्शन में अभिषेक शर्मा ओपन करवाएगा, तीन ओवर्स के आसपास बॉलिंग रहेगा, इंपॉर्टेंट कैप्टनसी की अच्छी चॉइस है। और यहाँ पे तिलक वर्मा ने भी पिछले मैच में तीन ओवर का बॉलिंग किया था, विकेट नहीं मिला वो अलग बात है, लेकिन इनको भी आप कैप्टन और वीसी बना सकते हो सीधा सीधा। बैटिंग में तो बहुत ज्यादा कंसिस्टेंट है, बॉलिंग में हालांकि विकेट ना मिले शायद इनको, लेकिन अभिषेक शर्मा तो भैया जब चलेंगे तो सब कुछ वन साइडेड कर देंगे और कैप्टन मिलेगा आपको हर, आपके सामने हर टीम में। बासिल हमीद को मैंने ट्राई किया है, पिछले मैच में बॉलिंग नहीं नहीं करवाया था, उन्नीस रन बनाए थे, लेकिन उम्मीद रहेगी इस वाले मैच में स्ट्रॉन्ग टीम के अगेंस्ट में एक्सपीरियंस वाले प्लेयर हैं और सबसे अच्छे प्लेयर यही हैं इस टीम में, तो शायद आपको बॉलिंग भी करते हुए दिखें, तो लगभग दो तीन ओवर का बॉलिंग कर, करने के पूरे चांसेस रहेंगे। बाकी आर साई किशोर खेलेंगे तो अपनी टीम में रख लेंगे और वीसी की अच्छी चॉइस रहेगी, इनको समझना सामने वाले टीम के लिए बहुत मुश्किल रहेगा। निशांत संधू ने दो ओवर डाले, दो विकेट निकाले थे, हालांकि ओवर दो ही डालेंगे फिर भी एक आधा विकेट मिलने के पूरे चांसेस हैं, वीक टीम है सामने इसीलिए। नीलेश केसवानी को मैंने रख लिया है अभी, थोड़ा बहुत रन बना जाते हैं, हो सकता है एक आधा विकेट में विकेट ना मिले फिर भी देखिए पंद्रह बीस रन तो बना ही देंगे सर, तो इनको मैंने रखा हुआ है। बाकी और कोई चॉइसेज है नहीं रखने वाली। इंडिया फर्स्ट बैट करेगा फिर तो अपने पास चॉइस है कि हम निहाल बदेरा को रख लें, आयुष बदोनी को रख लें, या फिर रमनदीप सिंह के साथ भी रिस्क ले सकते हैं, ऐसा कुछ रहेगा, ठीक है। बॉलिंग में देखिए जवादुल्ला मैंने रख ली, ये बड़ा विकेट टेकर है भाई, फर्स्ट बॉलिंग करेगा तो डेथ करवाएगा, रखना पड़ेगा, और सेकंड इनिंग में भी एक आधा विकेट मिलेगा तो यही निकाल सकता है, तो मैंने इनको अपनी टीम में रखा है। राहुल चार ने पिछले मैच में एक ओवर का बॉलिंग किया था, तिलक वर्मा तीन ओवर कर गए थे इसीलिए, लेकिन तिलक वर्मा के ओवर कम हो सकता है, राहुल चार यहाँ पे पूरे चार ओवर डालते हुए दिख सकते हैं, और ये पूरे चार डालेंगे तो फिर विकेटें आएंगी बंडल्स में। कैप्टन वीसी अच्छी चॉइस रहेगी आपके लिए ग्रैंड लीग में। बाकी ऋतिक शौकीन है, नहीं खेल रहे हैं। वैभव अरोड़ा पिछले मैच में ओवर डाले थे लेकिन विकेट नहीं मिला अनफॉर्चुनेटली, लेकिन विकेट टेकिंग गेंदबाज है, बंडल्स में कभी विकेट निकाल सकता है, मैंने अपनी टीम में रखा हुआ है, सिलेक्शन परसेंटेज बहुत कम है लेकिन इंपॉर्टेंट है। अंशुल कंबोज को मैंने यहाँ पे ट्राई किया हुआ है, रखा हुआ है भैया, पिछले मैच में विकेट निकाले थे, यहाँ पर भी विकेट निकालने के पूरे चांसेस रहेंगे। फारूक मोमान ने विकेटें निकाली थी पिछले वाले मैच में तीन, लेकिन मैं अपनी टीम में नहीं रख रहा हूँ, मैं रासिक दरसलाम को रखूंगा। और पिछले वीडियो मैंने बताया था इनको आप सीवीसी बना सकते हो, और सत्तर पॉइंट देके गया था भाई साहब, दो विकेट निकाले, यहाँ पर भी सीवीसी की अच्छी चॉइस रहेगा। ओबिद रहमान है नीचे, एक विकेट निकाला पिछले वाले मैच में, लेकिन कोई ज्यादा खास पिक है नहीं। संचित शर्मा है जिन्होंने पिछले मैच में एक ही ओवर डाला था, लेकिन इस वाले मैच में इनके ओवर बढ़ जाएंगे, ये चीज मैं अभी बता रहा हूँ आपको। तो अब देखो टीम, कैप्टन अभिषेक शर्मा रखा है और वाइस कैप्टन मैं यहाँ पे रासिक दर सलाम को रख रहा हूँ, ठीक है।
ये मैंने वीसी बनाया। इसके अलावा जो सीवीसी की अच्छी चॉइस है, अंशुल कंबोज, राहुल चार और वैभव अरोड़ा, तिलक वर्मा, प्रभ सिमरन, इंडिया के सारे प्लेयर्स निशान संधू को छोड़ के सारे अच्छी सीवीसी की चॉइस रहेंगे। इनको वीसी बना सकते हो, ड्यूल रोल से खेलें, बॉलिंग भी करवा के देंगे। प्रभ सिमरन सिंह ड्यूल रोल से खेलें, विकेट कीपिंग का बैकअप और प्लस बैटिंग, इनको वीसी बना सकते हो। और ये भैया इतने बड़े विकेट टेकर हैं कि सामने वाला टीम वीक लग रहा है तो उसके अगेंस्ट में कभी भी बंडल्स विकेट निकाल सकते हैं। तो सीवीसी के ऊपर पूरा डिपेंड करने वाला ये ये वाला मैच, तो आपका लक क्या कर क्या कैसा है वो आप अपना खुद का सी और वीसी बना के इस वाले मैच में ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो अभी के लिए अपना डेमो टीम, फाइनल टीम हम आपको टेलीग्राम में दे देंगे, नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाके टेलीग्राम से ज्वाइन करो, या फिर पहला जो पिन कमेंट है ना दोस्तों, वहां पर भी मैंने लिंक रखा हुआ है टेलीग्राम का, जाके आराम से ज्वाइन कर लीजिए बिल्कुल फ्री में। और वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए और कमेंट करके जरूर बताइए वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट गाइस।